हेलो, गुड मॉर्निंग। इधर दूध गर्म हो रहा है और कुकर में आलू बॉयल हो रहे हैं। अब मैं करूँगी पूजा की तैयारी, इसीलिए मैंने दीपक निकाल रखे हैं ग्यारह। अब इनको पानी में भिगोएँगे ताकि तेल इसमें कम लगे। और हमारे यहाँ देवउठान एकादशी पर जिस तरह दिवाली पर पूजा होती है ना, ठीक वैसे ही हम लोग इस दिन भी पूजा करते हैं। गन्ना, सिंगाड़ा, मूली और ये बैगन, ये सब रखा जाता है, लेकिन हम पूजा गणेश जी और लक्ष्मी जी करते हैं। वैसे आज के दिन पूजा तो हरि विष्णु और तुलसी माता की शादी है, उस तरह से करनी चाहिए, लेकिन हम लोगों के यहाँ पर दिवाली की पूजा होती है, वैसे ही करते हैं। अब है दोपहर का समय और मैं बना रही हूँ अपने लिए ऑरेंज का जूस, क्योंकि आज एकादशी है और मेरा व्रत है। चलिए अब बनाते हैं ऑरेंज का जूस। और ये मैंने नापतोल में मैंने ऐड देखा था ना, तब मैंने लोकल मार्केट से इसको ख़रीदा था। ये छः से पाँच सौ या छः सौ रुपये की उस समय आई हुई थी। हो गए इसको छः सात साल हो गए हैं। हैंडमेड अच्छे तरह से जूस निकालता है और तीन ऑरेंज में एक गिलास जूस आराम से निकल आता है। ना लाइट की झंझट, कोई भी बच्चा या बड़ा कोई भी आराम से इसको निकाल सकता है। इसको डाल के अच्छे से पुश करो ऊपर से और देखिए ये जूस निकल रहा है गिलास में और एकदम से प्योर घर पर बनाए और खुद पियो। गर्मी हो, सर्दी, अंगूर का भी निकल सकता है इसमें, अनार को भी निकल सकता है और ये सभी का जूस अपने आराम से इसमें निकल आता है। देखिए ये मैंने निकाला जूस, ये तीन ऑरेंज का है, बड़े बड़े ऑरेंज का, और एक गिलास जूस निकल आया। अब ज़रूरत ही क्या है मार्केट से जूस ख़रीदने की। देखिए ये देखिए पूरा गिलास भर गया और ऑरेंज काफ़ी मीठे थे तो इसलिए उसमें मतलब नमक या चीनी मिलाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। या दूध भी गर्म हो गया है और मेरे आलू भी बॉयल हो चुके हैं। अब जल्दी से आलू को छीलते हैं ताकि दोपहर का समय भी हो रहा है और बच्चे स्कूल से आ रहे हैं। जल्दी जल्दी आलूओं को छील के एक तरफ रखते हैं। ये मेरे आलू भी छिल गए। अब मैंने लिए हैं, अब बना रही हूँ मैं फ्रूट रायता। तो मेरे पास एक, एक सेब और अनार पड़ा हुआ था। अब इनको अच्छे से वॉश करते हैं और फिर बनाते हैं फ्रूट्स रायता, क्योंकि एनर्जी से भरपूर आपका फ्रूट रायता। व्रत हो या नहीं हो या कोई भी डेजर्ट खाने का मन करता हो तो उसको आप आसानी से बना सकते हो। मैंने एक सेब लिया, उसको पील किया और बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में उसको काट लिया।
अब मैं करती हूँ अनार को छीलती हूँ, क्योंकि इसमें आप बहुत सारे फ्रूट डाल सकते हो, जैसे अंगूर है, स्ट्रॉबेरी है, कीवी है, बस जो जूसी फ्रूट्स होते हैं उसको नहीं डालते हैं। और बाकी सभी फ्रूट्स को आप डाल सकते हैं, गर्मी हो या सर्दी सभी में खाने में अच्छा लगता है और बच्चों को तो काफ़ी फ़ायदेमंद करता है, क्योंकि फ्रूट्स भी होते हैं इसके अंदर, दही भी होता है और क्रीम भी होती है। लंच टाइम भी हो रहा है ना तो आलू तो छील लिए हैं। अब बच्चों के लिए पराठा या कुछ ही बना सकते हैं और फ्रूट्स रायता। एक तरफ़ इसको रखते हैं, अब करते हैं रायते की तैयारी। तो इसमें मैं सबसे पहले लूँगी मैं एक बाउल और उसमें हमने लिया एक बाउल। इसमें डालेंगे हम दो से तीन बड़े छोटे बड़े चम्मच क्रीम। ये घर की दूध की मलाई है, उसको मैं स्टोर करती रहती हूँ ताकि जब इसकी इसी से ही मैं घी निकालती हूँ मैं। तो ये पूरा फिल हो जाता है तो आराम से मेरा निकल आता है 500 ग्राम 600 ग्राम घी घर पर ही निकल आता है। मैंने ले लिया क्रीम। अब इसमें ऐड करेंगे हम लोग शुगर। थोड़ा सा शुगर, आज थर्सडे है तो आज बनाना मैं खा सकते नहीं है क्योंकि मैं थर्सडे का ही फास्ट रखती हूँ, वरना क्रीम और बनाने की स्मूथी बनाओगे ना काफ़ी अच्छा बनेगा और उसमें शुगर ऐड करने की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। काफ़ी अच्छे से इसको ऐड करते रहो ताकि ये शुगर उसमें अच्छे से मिल जाए। अब इसमें हम मिलाएँगे दही। दही भी एक से दो बड़े चम्मच, ये मैंने एक चम्मच और ये दो और थोड़ा सा ये, और इसको भी अच्छे से हम लोग मैश करेंगे ताकि अच्छे से क्रीमी टेक्सचर बन जाए। और जब आप इसको टेस्ट करोगे ना तो मालूम पड़ेगा ही नहीं कि दही है कि वो क्रीम ज़्यादा है। काफ़ी बैलेंसेस बन जाता है पूरी तरीके से। और दही दही का बनाओगे तो वो अच्छा नहीं लगता है। और क्रीम के साथ बनाओगे तो तुमको फ्रूट्स रायता लगता है क्रीमी खा रहे हो, जो मार्केट में आपको मिलता है। शादी फ़ंक्शंस में आपको खाने को मतलब वहाँ उस समय बनाया जाता है, जो हलवाई लोग बनाते हैं तो वो क्रीम और दही दोनों को ऐड करके ही बनाते हैं। देखिए बैटर थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो इसमें थोड़ी देर बाद में इसमें ऐड पानी भी कर, ऐड करूँगी इसके अंदर।
अब इसमें मैंने फास्ट था तो मैंने इसके अंदर ऐड किया व्रत का नमक। सेंधा नमक इसमें मैंने ऐड किया थोड़ा सा, क्योंकि मुझे थोड़ा सा मीठा और थोड़ा सा नमकीन दोनों बैलेंस से पसंद है, इसीलिए मैंने इसमें नमक भी ऐड किया। और रायता तभी कहलाएगा जब थोड़ा सा मीठा हो, थोड़ा सा नमकीन हो। कुटी और काली मिर्च ख़त्म हो गई थी, इसलिए मैं इसमें कूट कर काली मिर्च भी डालूँगी अभी, कुटी हुई काली मिर्च। इसमें मैंने कुटी हुई काली मिर्च डाल दी। अब इन तीनों को भी, दोनों को भी अच्छे से मैश करते हैं। मैश करने के बाद जब काफ़ी अच्छे से मैश हो जाएगा, चीनी का, नमक का, मिर्च का, तीनों का बैलेंस बराबर हो जाएगा। उसके बाद हम इसमें फ्रूट्स ऐड करेंगे। अभी थोड़ा थिक है तो मैंने इसे पहले पानी ऐड किया। देखिए तैयार हो गया हमारा रायता। दही और मलाई दोनों का बैलेंस ठीक रहा, इस मतलब दोनों का मिलाकर बनाएँगे इसको रायता। देखिए अब इसमें ऐड करते हैं सेब और अनार। ये देखिए, ये है सेब और अनार को हमने इसमें ऐड कर लिया। अच्छे से कोटिंग हो जाएगी अंदर से। अब इसके ऊपर भी हम लोग डाल के रखते हैं। ये ऊपर से और गार्निश कर दिया।
और लो, ये बन के तैयार हो गया आपका फ्रूट रायता। खाने में टेस्टी, हेल्दी और एनर्जी से भरपूर। पूजा करने जा रही थी। अब मैंने कर रही हूँ पूजा की तैयारी। मैंने लक्ष्मी गणेश जी को यहाँ विराजमान करवा दिया है और आसपास की मैं तैयारी में लगी हुई हूँ। क्योंकि साथ साथ खाना भी, तैयारी भी, क्योंकि सात बजे पूजा का समय है तो समय के अनुसार पूजा भी करनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर तैयारी मैंने रखती है और फूल माला है और ये जो, जो एकादशी में जो सिंगाड़े, मूली और शकरकंद, गन्ना, ये सभी मैं ले आई थी मार्केट से। उनको भी धोकर रखने हैं भगवान जी के पास और मैं बस सब तैयारी में लगी हुई हूँ। बच्चे भी आ गए हैं, खाने की तैयारी भी है, शाम भी हो रही है, क्योंकि आजकल मौसम बहुत, दिन बहुत छोटा हो जाता है और ठंडा मौसम भी है, इसीलिए। देखिए, मैं ले आई सिंगाड़े, शकरकंद और मूली, ये बड़ा सा बैगन और हमारे पास है गन्ना। इन सब की पूजा होती है, इसलिए मैं इनको धोकर ले आई, टोकरी में इनको रख दिया।
आप लोग किस तरह से करते हैं तो मुझे ज़रूर बताइए किस तरह से आप पूजा करते हैं देवउठान एकादशी की। अब मैं कर रही हूँ सब्जी की तैयारी, खाने की तैयारी। मैं बना रही हूँ सब्जी। एक बड़ा चम्मच डाला मैंने घी, क्योंकि आज व्रत है तो आज व्रत की सब्ज़ी बनाऊँगी ताकि बच्चे भी आराम से उसको खा लेते हैं। कभी कभी थोड़ा सा पौष्टिक सात्विक खाना खाना चाहिए, हल्का जो भी है। तो बस मैं कर रही हूँ चीज़ में डाला जीरा। जीरे को अच्छे से भूनेंगे। अब ऐड करेंगे इसमें कटे हुए हरी मिर्च और टमाटर। ऐड करेंगे इसमें अब नमक और थोड़े से काली मिर्च। अब मैंने आलू बॉयल जो करके रखे हुए थे ना, अब इसमें डाल देंगे और ये हमारी तै सब्जी तैयार हो जाएगी व्रत वाली। ज़रूरी नहीं है कि इसे आप व्रत में ही खाइए, जब मर्जी हो तो आप बना के खाइए। कभी कभी बिल्कुल सात्विक खाना खाने का मन भी करता है तो मैं इसको बीच में बना भी लेती हूँ। इसको ढक के थोड़ा सा ढक के थोड़ी देर के लिए पका के रखेंगे और उसके बाद आपकी सब सब्जी तैयार हो जाएगी। देखिए तई सब्जी हो गई तैयार। इधर मैंने मार के रखा हुआ है कूटू के आटे की पूड़ी बनाऊँगी। बच्चों ने कहा कि हम भी आपके साथ ही खाना खाएँगे, तो मैंने कूटू के आटे की पूड़ी बना के रखी, ब-, बनाने के लिए ये आटा लगा रखा था। अब मैं तैयारी कर रही हूँ पूड़ी बनाने की। आटा थोड़ा ढीला हो गया तो उसको हाथ से ही ये करके बना रही हूँ मैं।
हो गया। सोन।
मैंने पूरी अब मैं कर रही हूँ भगवान जी की पूजा, क्योंकि सात बज चुके थे। हमने पूजा करी, दीपक जलाए बच्चों के साथ। बच्चों ने भी पूजा करी, मैंने भी करी। और ये देखिए, मैंने भगवान जी के लिए फिर बाद में मैंने खीर भी बनाई थी। आज एकादशी थी तो मैं चावल की नहीं बनाई, मैंने साबूदाने की खीर बनाई और सूजी का हलवा बनाया पीले कलर का, क्योंकि आज बृहस्पतिवार था तो पीला भोजन चाहिए था, तो मैंने थोड़ा सा उसमें कर दिया। अब पता नहीं पीला हुआ कि नहीं हुआ, याद भी नहीं था, तो वो मैंने हलवा ही बनाया। मैंने सबकी पूजा करी। इस तरीके से। अब मेरे बच्चों ने भी, मेरे बच्चे भी कर रहे थे। फिर हम लोगों ने मिलकर आरती करी। मैंने लगाया भोग भगवान जी को और इस तरीके से मैंने देवउठन एकादशी।